बॉर्णिंग वेलकम बैक टो माई चैनल शिकादिक्षित पांडे ब्लॉग और मैं शिकादिक्षित आपका अपने इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूं और इस्वर से काम ना करती हूं कि आप सब स्वस्थ हों मस्थ हों और खुश रहे हैं हमेशा और अभी सुब मुझा है और सुब्स होगा है मेरा और काम करती करती मैंने शचा थोड़ा सा व्लॉग ही बनाद हूं कि मेरे कमवे की हालत इतनी पुरी हो जाती है पूरे घर में ही सब आरेंज करना पड़ता है सुबस्बस सारा इधर उधर हो जाता है तो अभी मैं दिखाती हूं जैसे उ काम पे लग रही हूं शुरू कर रहे हूं और यहां से वहां तक सारा का सारा मुझे भी सब सही करना है तो कैसे यहीं चीजें आपके घर्मे भी होती होंगी सब सुदा सुदा बहुत सारा काम हो जाता है और बहुत सारा एक तो गर्मी उपर से गर्मी तो इस वार परशान करे हुए बहुत शाइद वाली और उपर से सुदा सुदा उठो फिर से सारे काम ड़िन करो तो कभी-कभी मन नहीं करता है करने का लेकिन हर बार करना तो पड़ेगा, इस दो शूरू हो जाते हैं और बस मैं भी शुरू होने जा रही हूं काम करने के लिए तो मिलते हैं काम करने के बाद तो यहां पर मैंने अपनी पूजा कर ली है पूरी और आज मैंने भोग लगाया हूँ था तो मैंने बनाया था चावल और सब्ची पूड़ी कचौरी और इसी का मैंने भूग लगाया और हम सबने फिर वही भोग खाया खाना खाकी सब तो लेट गए और मैंने कर दे इतने सारे कपडों की प्रस क्योंकि प्रस क्रीड के कपड़े फिर बहुत जादा हो जाते हैं तो फिर गर्मी में आशकल मन नी करता तो मैं फटा फट करने जा रहे हूं प्रस और प्रस करने के बाद मैं इन सब को कायदे से रख तो थोड़े से बाहर कपड़े कम दिखाई देते हैं नहीं तो फूरे में बस फैले हुए दिखते रहते हैं और यह सारे कपड़े मैंने इतने सारे प्रस कर लिए हैं और इमकर मैं रखने जा रहे हूं अंदर और शाम हो गई है तक तक और फिर शाम को मैंने आज जलाए थ इतने सारे दिये और वो सारे दिये मैंने मंदिर में रखे हुए थे और उसके बार पूचा की थी तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं तरोई क्योंकि मेरे पती देव को आज तरोई खानी है तो आज तरोई बनेगी और मैं इसको कट करने जा रही हूँ तो गाइस हमने घर पे बना लिया है खाना तरोई की सबशी बनाए हुई है और हमलोग जा रहे हैं मंदिर क्योंकि आज हम लोगों के दिर शाला था और मंदिर जाने से पेले में मने खाना इसलिए बना लिया कि लोट के आओ तो बहुत थकान होती है तो सारा खाना बना कि में रख के गई थी और यहां मंदिर में गजब की भीड़ा है दर्शन करने में बहुत टाइम लगेगा क्योंकि भीड़ भी देके लिए जाना हो रही है कि अब गार काईस मंदिर कितना प्यारा सजा हुआ है बहुत ही सुन्दर लग रहा था मां पे इतनी दीर होने के बावरूद की बहुत अच्छे से दर्शन हो गया हम लोग को और दर्शन करेंगे अब हम लोग निकल पहुचके हैं घर बहुत जबर दस तारी धीर में दर्शन हुए तेकिन दर्शन बहुत अच्छे होगे थे उस नमहां पे उतना जादा नहीं भीड लग लग रही और बाहर के साइड में तो पूरे उसमें किकिल प्रोग्राम प्रहाँ चल रहे थे तो बहुत कब जबर दस वाली भीड थी तो पहले तो बड़ा ही उलजंसी होती है भीड देख गई तो मन तो नहीं होता तेकिन फिर भी दर्शन करने से तो भीड में गए और दर्शन कर भी आए और बहर अच्छे से दर्शन हुए तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ तो गैस अब यहीं पर मैं अपने वीडियो को रोक रही हूं और आप लोगों से एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज प्लीज चैनल पर नहीं होतो सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो बताता है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर किया कीजिए थैंक यू पर वाचिंग पाई